बॉलीवुड की टॉप एक्ट्रेस में शामिल कृति सेनन ने दमदार अभिनय से अपनी खास पहचान बनाई है। उन्होंने बॉलीवुड इंडस्ट्री में एक से बढ़कर एक कई हिट फिल्में दी हैं। कृति सेनन ने अपने करियर की शुरुआत तेलुगु फिल्म नेनोकडीनो से की थी और इस फिल्म में वहीं महेश बाबू के साथ नजर आई थी। वहीं उन्होंने बॉलीवुड में टाइगर श्रॉफ के ऑपोजिट फिल्म हीरोपंती से एंट्री की थी। कृति लुका छुपी, बरेली की बर्फी और मिमी जैसी फिल्मों में काम कर चुकी हैं। आपको बता दें कि कृति सेनन अपना बत्तीसवां जन्मदिन सेलिब्रेट कर रही हैं। उनका जन्म 27 जुलाई 1990 को नई दिल्ली में हुआ था। इस खास मौके पर आज हम आपको बताने जा रहे हैं कि ऐसे कौन से पांच दमदार किरदार उन्होंने निभाए थे। राब्ता सुशांत सिंह राजपूत के साथ कृति सेनन की पहली फिल्म थी। ये एक लव स्टोरी थी जो पूर्वजन्म पर आधारित थी। इस फिल्म में कृति सेनन भी दो रोल में नजर आ रही हैं। भले ही पर्दे पर इस फिल्म को कुछ खास सफलता न मिली हो, लेकिन कहानी और इसका म्यूजिक काफ़ी अच्छा था जिसे सराहना मिली। आपको बता दें कि अश्विन अय्यर तिवारी की रोमांटिक कॉमेडी फिल्म बरेली की बर्फी में कृति सेनन, आयुष्मान खुराना और राजकुमार राव के साथ नजर आई थी। फ्रांसीसी लेखन निकोलस के उपन्यास दी इनग्राउंडेड ऑफ लव पर आधारित इस फिल्म ने बॉक्स ऑफिस पर बेहतरीन प्रदर्शन किया। बरेली की बर्फी कृति सेनन बिट्टी मिश्रा के रोल में नजर आई थी और ये फिल्म बरेली की साधारण सी लड़की की कहानी थी। बॉक्स ऑफिस पर बरेली की बर्फी का खूब जादू चला। आपको बता दें कि साल 2019 में रिलीज हुई फिल्म लुका छुपी एक अलग कहानी है। इस फिल्म की कहानी लिव इन रिलेशनशिप पर थी। लुका छिपी में कृति सेनन ने साथ कार्तिक आर्यन भी नजर आए और रोमांटिक कॉमेडी फिल्म में मथुरा के रहने वाले गुड्डू को रश्मि से प्यार हो जाता है। गुड्डू रश्मि से शादी करने के लिए कहता है, लेकिन शादी रश्मि से पहले लिव इन में रहने की बात भी करता है और यहीं से कहानी में ट्विस्ट आने लग जाता है। आपको बता दें कि ये कहानी हर किसी को बहुत पसंद आई थी। आपको बता दें कि कृति सेनन की फिल्म पानीपत 2019 में रिलीज़ हुई थी। ये एक मल्टी स्टारल फिल्म थी। कृति सेनन ने इस फिल्म में पार्वती बाई का किरदार निभाया था, जो कि दर्शकों को खूब पसंद आया था। फिल्म में कृति घुड़सवारी से लेकर तलवारबाजी और युद्ध तक करती हुई नजर आई। मिम्मी, कृति सेनन मिम्मी में भी मुख्य भूमिका में नजर आई। कृति इस फिल्म में एक सेरोगेट मदर की भूमिका में नजर आई थी और कृति इस फिल्म में काफ़ी चैलेंजिंग रोल में नजर आई थी। ये फिल्म समृद्धि पोरो की 2011 की राष्ट्रीय पुरस्कार विजेता मराठी फिल्म माला आई व्याची पर आधारित थी। 26 जुलाई 2021 को नेटफ्लिक्स इंडियन पर रिलीज़ हुई इस फिल्म में कृति सेनन ने बहुत ही मनोरंजक प्रदर्शन किया था। आपको बता दें कि क्रिटिक्स का मानना था कि ये निश्चित रूप से कृति का सबसे बढ़िया परफॉर्मेंस था। ऐसे में आपकी कृति की कौन सी फेवरेट मूवी है वो हमें कमेंट सेक्शन में बताना ना भूलें और wish you a very happy birthday Kriti Sanon, ये भी कमेंट सेक्शन में लिखना ना भूलें।